पिछले एपिसोड में ऐश और रेड की बैटल कंटिन्यू होती है, जहां पर पिकाचू और लैपरेस की बैटल चल रही होती है। लैपरेस यूज करती है पेरिस सॉन्ग का, जिसके चलते पिकाचू तीन टर्न्स में हार जाएगा और ऐसे ही होता है। बट उन तीन टर्न्स में पिकाचू लैपरेस को काफी ज्यादा डैमेज देता है और लैपरेस को भी डिफीट कर देता है। और फाइनल बैटल होती है दोनों ही ट्रेनर्स के मेगा चार्जर एक्स के बीच में, जहां पर ऐश का मेगा चार्जर एक्स जीत जाता है। अब आगे अब ये बैटल फाइनली ऐश जीत चुका था। उसको उसके फ्रेंड्स और रेड आकर कॉन्ग्रेट्स बोलते हैं और रेड बोलता है कि ये मेरे जर्नी का एंड है, यहाँ पर मेरे से कहीं ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ट्रेनर एग्जिस्ट करते हैं, मेरे जर्नी कंटिन्यू नहीं हो पाएगी और मेरा Pokemon मास्टर बनने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा। ऐश बोलता है कि कोई बात नहीं, तुम नेक्स्ट Pokemon मास्टर चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट कर सकते हो। रेड बोलता है कि नहीं, उसमें काफी ज्यादा टाइम है। ऐश बोलता है कि तुम तब तक काफी अच्छी ट्रेनिंग कर सकते हो एंड और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन के वापस से पार्टिसिपेट कर सकते हो एंड Pokemon मास्टर बन सकते हो। रेड बोलता है कि बट मैं पूरी होप खो चुका हूँ। ऐश बोलता है कोई बात नहीं, मैं भी काफी सारे लीग हारा था, छह लीग हारने के बाद ही मैं सातवें लीग यानी कि अलोला लीग में जाकर चैंपियन बना था और उसके बाद से मेरी जर्नी काफी अच्छी रही है, बट उसके पहले मैं काफी ज्यादा स्ट्रगल किया करता था, तो तुम्हें हार नहीं माननी चाहिए। रेड ऐश की बात सुनकर काफी ज्यादा मोटिवेट हो जाता है और वो बोलता है ठीक है, मैं Pokemon मास्टर चैंपियनशिप में अगली बार दोबारा जरूर पार्टिसिपेट करूंगा। वह ऐश से हाथ मिलाता है और वहां से चले जाता है। तभी वहां पर चेयरमैन आता है और बोलता है कि ऐश तुम टॉप टू में जा चुके हो, यानी कि तुम फाइनलिस्ट हो। एंड एक ऑसम चीज बता दो कि फाइनल भी नॉन लेजेंडरी पोकेमॉन्स का होने वाला है, इसमें लेजेंडरी Pokemon अलाउड नहीं होंगे। ऐश बोलता है कि क्या ऐसा क्यों? चेयरमैन बोलता है कि हमारे Pokemon मास्टर चैंपियनशिप में हमेशा से ऐसा ही होता आ रहा है और ज्यादातर चैलेंजर्स को भी ये पसंद है। ऐश बोलता है कि बट मुझे तो ये पसंद नहीं है। चेयरमैन बोलता है कि मेजोरिटी को पसंद है, अब तुम फाइनल बैटल के लिए कुछ टाइम बाद अपीयर हो सकते हो, तुम्हें टाइमिंग और नोटिफिकेशन मिल जाएगा, बेस्ट ऑफ लक और अपनी बेस्ट टीम प्रिपेयर करना। ऐश बोलता है ठीक है और वो स्टेडियम के बाहर आ जाता है। ऐश काफी ज्यादा खुश होता है फाइनलिस्ट बनकर, बट वो सोचता है कि उसका अपोनेंट कौन होने वाला है। ब्रॉक बोलता है कि वो तो उसको तभी पता चलेगा जब वो स्टेडियम में जाएगा फाइनल बैटल करने के लिए। ऐश बोलता है कि हाँ। तभी ऐश और उसके फ्रेंड्स को एक काफी ज्यादा क्राउडेड जगह दिखती है जहां पर वो सब जाते हैं। उनको देखने को मिलता है कि वहां पर एक शो चल रहा था जो कि इंडियन Pokemon रीजन पर बेस्ड था। वो लोग इंडियन रीजन को प्रमोट कर रहे थे। ऐश बोलता है कि एक इंडियन रीजन, ये तो काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है, मैंने ऐसे किसी रीजन के बारे में पहले कभी भी नहीं सुना था। ब्रॉक, मिस्टी और सरीना भी बोलते हैं कि हाँ, हमने भी नहीं सुना है। उस शो के अंदर वो इंडिया रीजन के पोकेमॉन्स, वहाँ के लोग और वहाँ के चैंपियन के बारे में बता रहे होते हैं और वहाँ की स्पेशलिटी भी दिखा रहे होते हैं, जैसे कि वहाँ के काफी सारे ऑसम कल्चर और मॉन्यूमेंट, जो कि ऐश को काफी इंटरेस्टिंग लगता है। एंड में वो लोग बोलते हैं कि अगर आपको इंडिया रीजन विजिट करना है तो हम लोग टिकट डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, आप लोग हमसे टिकट लेकर फ्री में इंडिया रीजन में घूम सकते हो।
ऐश बोलता है कि हमें ये टिकट ले लेना चाहिए, ये फ्री में भी मिल रहा है और हमें काफी सारा नया एक्सपीरियंस मिलेगा। ब्रॉक बोलता है कि तुमने सही कहा। ब्रॉक, मिस्टी, सरीना और ऐश सब लोग अपना अपना एक टिकट ले लेते हैं और वो लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड होते हैं इंडिया रीजन में जाने के लिए। वो बोलते हैं कि वहां पर हमें काफी सारे न्यू Pokemon देखने को मिलेंगे और नए तरह के लोग और अलग अलग टाइप के चैलेंजेस भी देखने को मिलेंगे। सब काफी ज्यादा एक्साइटेड होते हैं। ब्रॉक बोलता है कि अगर तुम इतने एक्साइटेड हो तो क्यों ना हम अभी ही इंडिया रीजन विजिट कर ले। मिस्टी बोलती है कि बट ऐश की तो फाइनल बैटल है। ब्रॉक बोलता है कि उसमें काफी ज्यादा टाइम है और ऐश को नोटिफिकेशन भी आ जाएगी, तो उसको जैसे नोटिफिकेशन आती है हम वहां से रिटर्न आ जाएंगे। बट अभी ऐश को गैप मिला है और उस गैप के बीच में हम इंडिया रीजन विजिट कर सकते हैं। सरीना बोलते हैं कि बैटल छोड़कर इंडिया रीजन जाना एक काफी बड़ा रिस्क होगा, बट ऐश बोलता है कोई भी रिस्क नहीं है, हमें इंडिया रीजन जाना चाहिए। ये सुनकर सरीना, ब्रॉक और मिस्टी सब मान जाते हैं और सब लोग देखते हैं कि इंडिया रीजन कैसे जाया जाए। अब ऐश को वो लोग दिखते हैं जो कि इंडिया रीजन का प्रमोशन कर रहे थे, उनका शो एंड हो गया था और अब वो लोग वापस जा रहे थे। ऐश और उसके फ्रेंड्स उसके पास जाते हैं और बोलते हैं कि इंडिया रीजन कैसे जाया जा सकता है। वो लोग बोलते हैं कि इंडिया रीजन ज्यादातर कोई भी शिप वगैरह नहीं जाती है, बट कल एक शिप जाएगी और उसी शिप की टिकट्स हमने तुमको दी है, तुम उस शिप पे बैठ कर इंडिया रीजन जा सकते हो और वहाँ पे घूम सकते हो। एंड अगर तुम इंटरेस्टेड हो तो वहाँ पे घूमने के बाद हमें फीडबैक जरूर देना कि तुम्हें इंडिया रीजन में कैसा लगा। ऐश बोलता है जरूर, बट हमें वो शिप किधर मिलेगी। वो लोग बोलते हैं कि हमें कल कॉल कर देना, हम भी इंडिया रीजन ही जा रहे हैं, हम लोग साथ में जाएंगे। ऐश बोलता है ठीक है, बट मैंने अभी तक तुम्हारा नाम नहीं पूछा। वो बोलते हैं कि मेरा नाम राहुल है और ये सब मेरे असिस्टेंट हैं जिनका नाम है अंकित और मनीष, हम कल तुम्हारी हेल्प कर देंगे, अभी के लिए हम इंडिया में टूरिज्म बढ़ा रहे हैं। ऐश बोलता है ठीक है, हम जरूर जाएंगे इंडिया में। अब अगले दिन ऐश को राहुल का कॉल आता है और वो बोलता है कि अब शिप निकलने वाली है, तुम लोग जल्दी से अपने घर के बाहर आओ, हम साथ में चलेंगे। ऐश और उसके फ्रेंड्स तैयार होके बाहर आते हैं और उनको देखने को मिलता है कि इंडिया के लोग कॉपर राजा पे बैठे हुए होते हैं। वो ऐश और उसके फ्रेंड्स को बोलते हैं कि जल्दी आओ और कॉपर राजा पर बैठ जाओ। ये ऐश और उसके फ्रेंड्स के लिए बिल्कुल नया एक्सपीरियंस था। वो सब कॉपर राजा पर बैठ जाते हैं और कुछ टाइम बाद वो लोग इस बीच पर आ जाते हैं जहां से वो शिप इंडिया के लिए जाने वाली थी। वो लोग टिकट दिखाकर उस शिप पे बैठ जाते हैं और वो शिप स्टार्ट हो जाती है। सब काफी ज्यादा एक्साइटेड होते हैं। राहुल वहां पर आता है और बोलता है कि हम कुछ टाइम बाद इंडिया रीजन में आने वाले हैं, तो रेडी रहो। कुछ टाइम बाद ऐश और उसके फ्रेंड्स इंडिया रीजन में आ जाते हैं और वो लोग हर तरफ देखते हैं। उनको काफी सारी नई चीजें देखने को मिलती है जो कि नॉर्मली उनको नॉर्दर्न रीजन या फिर किसी और रीजन में देखने को नहीं मिलती, जैसे कि यहाँ पर हर जगह पे स्ट्रीट फूड मिल रहे थे, उनको खाने की कोई भी कमी नहीं थी। यहाँ पर कुछ यूनिक और ब्रांड न्यू पोकेमॉन्स थे जो कि ऐश और उसके फ्रेंड्स ने इसके पहले कभी भी नहीं देखे थे। ऐश बोलता है कि मैं इंडिया रीजन में रहकर कुछ ना कुछ न्यू Pokemon जरूर कैच करूंगा नॉर्दर्न रीजन में जाने से पहले। ब्रॉक, मिस्ट्री और सरीना बोलते हैं कि हम भी इंडिया के लोग काफी ज्यादा अच्छे थे, वो ऐश, ब्रॉक और मिस्ट्री की हेल्प भी करते हैं। राहुल ऐश और उसके फ्रेंड्स को रहने के लिए एक रूम भी देता है और बोलता है कि तुम लोग यहाँ पर फ्री में रह सकते हो और जब जाने का मन करे या फिर कोई हेल्प की जरूरत पड़े तो मुझे कॉल कर देना। ब्रॉक बोलता है ठीक है और thank you. अभी के लिए ऐश, ब्रॉक और सरीना सब लोग इंडिया रीजन को एक्सप्लोर कर रहे होते हैं। सरीना बोलते हैं कि यहाँ पर मुझे एक चीज काफी ज्यादा कॉमन लगी कि यहाँ पर हर जगह पे काउ पोकेमॉन्स है। ये Pokemon काफी स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं बट साथ में काफी फ्रेंडली भी है जो कि हर जगह पर सारे इंसानों के पास है।
ऐश और उसके फ्रेंड्स एक इंडियन के पास जाके पूछते हैं कि इस Pokemon का नाम क्या है और यह हर जगह पर क्यों है। वो इंडियन बताता है कि इस Pokemon का नाम है मोटियोर और इसको इंडिया में काफी ज्यादा माना जाता है। ये इंडियंस का फेवरेट Pokemon है। हम इस Pokemon को बैटल्स में भी यूज नहीं करते हैं, बस अपने पास रखते हैं। मिस्टी बोलते हैं कि इंटरेस्टिंग, शायद से इनके कल्चर का हिस्सा है। सरीना बोलते हैं कि हाँ तुमने सही कहा और यहाँ पर घूमने में वो तुम्हारी हेल्प करेगा। ऐश उसको thank you बोलता है और उनको गाइड मिल जाता है। वो गाइड बोलता है कि मेरा नाम आदित्य है और मैं यहाँ पर ट्रैवल करने में तुम्हारी हेल्प करूंगा। क्या मैं जान सकता हूँ कि यहाँ पर तुम लोग और क्या देखना चाहते हो? ऐश बोलता है कि मैं एक फॉरेस्ट में जाना चाहता हूँ जहाँ पर मुझे और भी काफी सारे नए पोकेमॉन्स देखने को मिले। यहाँ के पोकेमॉन्स मुझे काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहे हैं। आदित्य बोलता है कि क्या तुम उन पोकेमॉन्स को कैच भी करना चाहोगे? ऐश बोलता है कि हाँ बिल्कुल। आदित्य बोलता है कि बट तुम नॉर्दर्न रीजन से आ रहे हो, जिसके चलते मेरे अकॉर्डिंग तुम्हारे पास नॉर्दर्न पोकेबॉल्स होंगे जिनको तुम यहाँ पर यूज नहीं कर सकते। ऐश बोलता है कि हाँ, और आदित्य सबको पोकीमार्ट पे लेकर जाता है जहाँ पर वो सबको फ्री में अल्ट्रा बॉल्स दिलाता है। सरीना बोलती है कि यहाँ के लोग तो काफी ज्यादा अच्छे हैं। पोकेबॉल लेने के बाद सब लोग उस फॉरेस्ट की तरफ बढ़ते हैं। ऐश को हर तरफ काफी सारे नए पोकेमॉन्स दिख रहे थे जो कि ऐश को देखकर काफी ज्यादा औसम लग रहा होता है। वो इसी चीज के लिए यहाँ पर आया था। तभी ऐश एक ऐसे Pokemon को देखता है जिसको उसने शायद पहले भी देखा था, बट वो काफी डिफरेंट था।